हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। आज हम बात करेंगे NMIMS पर, जो कि है Narsee Monjee institute of management studies, और जानेंगे यहाँ के M Pharm MBA Pharm course के बारे में, और साथ में देखेंगे कि क्या आप डिस्टेंट लर्निंग से एमबीए कर सकते हो यहाँ पर या नहीं। तो सबसे पहले मैं कोर्सेज़ की बात करता हूँ। तो मुंबई कैंपस में यहाँ पे चार कोर्सेज़ हैं, जो कि हैं pharmaceutics, pharmaceutical quality assurance, industrial pharmacy and pharmaceutical technology, जिसमें हर ब्रांच में 15 सीट है। ऐसे ही शिरपुर कैंपस में pharmaceutics and pharmaceutical quality assurance है, उनमें भी 15 सीट्स हैं। तो आपको यहाँ पे मैं बता दूं, पहले ये अपना M Pharm MBA course को फिल करते हैं, उसके बाद ये अपने एम फार्म के कोर्सेज के लिए Admission करते हैं। तो यहाँ पे एक और बात बता दूं कि अगर किसी भी कोर्स में 10 से कम स्टूडेंट होते हैं तो वो उस कोर्स को ख़त्म कर देते हैं। और अब आपको बताता हूँ कि अगर आपको यहाँ एम फार्म या एम बी ए फार्म में Admission लेना है तो आपके पास बी फार्मेसी में 55% से अबव मार्क्स होने चाहिए और आपका कॉलेज पीसीआई अप्रूव होना चाहिए। और ये जो दोनों कोर्स हैं ये रेगुलर कोर्स हैं, इसलिए आपको यहाँ पे प्रेजेंट होना पड़ेगा और अटेंडेंस भी देनी पड़ेगी। और जो बी फार्म फाइनल ईयर का एग्ज़ाम दे रहे हैं वो स्टूडेंट भी अप्लाई कर सकते हैं, और वो स्टूडेंट भी जिनका रिज़ल्ट हार्ड कॉपी में नहीं आया लेकिन सॉफ्ट कॉपी में है, तो अपनी सॉफ्ट कॉपी को वो अटेस्ट करवा के यहाँ पे Admission ले सकते हैं। और अब हम बात करते हैं यहाँ के Admission प्रोसेस की। यहाँ पे जो एम फार्म और M Pharm M B A courses है उसमें Admission के लिए पर्सनल इंटरव्यू होता है, मतलब जो भी स्टूडेंट यहाँ अप्लाई करेंगे उनको पर्सनल इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा और मुंबई सेंटर में बुलाते हैं, वहाँ पे ये आपको वेन्यू दे देंगे कि कहाँ पहुँचना है, वहाँ पे जाके आपका ये पर्सनल इंटरव्यू लेंगे। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करनी है। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन का लिंक मैंने ये दिया हुआ है और साथ ही साथ इस वीडियो के एंड में मैं आपको दिखाऊंगा भी कि कहाँ पे आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, और उसका लिंक जहाँ पे रजिस्ट्रेशन होती है उसका लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दूंगा। तो आपको बता दूं, रजिस्ट्रेशन करने की फ़ीस है 2500 रुपीज़, जो कि नॉन रिफंडेबल है। और यहाँ पे जो पर्सनल इंटरव्यू होता है वो आपके करियर ओरिएंटेशन अचीवमेंट के बेसिस पे, आपके professional knowledge and skill basis पे, commitment to the course, learning orientation and soft skill के बेसिस पे यहाँ पे आपका इंटरव्यू होता है, जो कि 10 से 12 मिनट का होता है। तो क्या जीपैट का कोई वैल्यू है यहाँ पे? तो यस, जब ये इंटरव्यू हो जाता है तो आपकी मेरिट लिस्ट रेडी होती है। तो जिन स्टूडेंट का जीपैट क्वालिफाई होता है उनको ये 10 मार्क्स एक्स्ट्रा देते हैं और फिर एक फाइनल लिस्ट बनाते हैं और उसके बेसिस पे ये स्टूडेंट को एमबीए फॉर्म या एम फॉर्म में Admission देते हैं। बाकी एक जनरल रूल है अपग्रेडेशन का, जिसमें क्या होता है कि अगर जैसे कोई एमबीए फॉर्म का स्टूडेंट छोड़ के चला जाता है तो ये एम फॉर्म के स्टूडेंट को अपग्रेड कर देते हैं एमबीए फॉर्म में बेस्ड ऑन his merit, अगर वो चाहता है तो। तो आपको यहाँ बता दूं कि एम फार्म 2 ईयर का कोर्स है और एमबीए फॉर्म 3 ईयर का कोर्सेज है। अब आपको बताता हूँ यहाँ की फ़ीस के बारे में।
तो एम फार्म फर्स्ट ईयर की फ़ीस है मुंबई कैंपस में थ्री लाख और शीरपुर कैंपस में नियर अबाउट one lakh fifty thousand. तो दो साल का कोर्स है तो आपको एम फार्म की फ़ीस मुंबई कैंपस में सिक्स लाख पड़ती है और शीरपुर कैंपस में अराउंड थ्री लाख के आसपास। और अगर आप एम बी ए फॉर्म की बात करें तो मुंबई कैंपस में उसकी फ़ीस है थ्री लाख सेवेंटी थाउजेंड और शीरपुर कैंपस में है थ्री लाख। अगर शीरपुर कैंपस की जस्ट बात करूं तो तीन साल का कोर्स है तो आपको नाइन लाख फ़ीस देनी पड़ेगी, प्लस हॉस्टल का अलग से खर्चा होगा आपके लिए, तो पूरा का पूरा कोर्स नियर अबाउट ट्वेल्व लाख से थर्टीन लाख तक बढ़ जाएगा। और इसके बाद अगर कोई स्टूडेंट छोड़ता है इस चीज़ को बीच में से, तो यहाँ पे बताया हुआ है कि कितना रिफंड उसको फ़ीस का मिल सकता है, तो आप ये चेक कर सकते हैं यहाँ पे। तो अब हम बात करते हैं Placements की। तो आपसे ये बहुत ही ज़्यादा अमाउंट में फ़ीस ले रहे हैं तो डेफिनेटली आपको Placements भी देंगे। यहाँ पे बहुत बड़ी एमएनसी कंपनीज आती हैं जैसे AstraZeneca, Cipla, Cognizant, GSK, Novartis, Nielsen, Optum, India Bulls, Lupin, ऐसी ऐसी बड़ी एमएनसी कंपनी आती हैं जो डिफरेंट सेक्टर के लिए लेके जाती हैं अपनी कंपनी में, डिफरेंट मैनेजमेंट सेक्शन के लिए like sales, marketing, business development, project management, operation, consulting and business analytics. और आपको यहाँ पे एवरेज पैकेज की बात करूँ M B A M pharm के स्टूडेंट को वो मिलता है फाइव पॉइंट नाइन लाख और टेन लाख हाईएस्ट पैकेज जाता है। तो बी फार्म के लिए भी टेन लाख हाईएस्ट पैकेज है और एवरेज पैकेज है सिक्स पॉइंट फाइव लाख। तो यहाँ पे एक क्वेश्चन राइज होता है, जैसे एक मीडियम क्लास फैमिली का कोई स्टूडेंट है, वो M B A M pharm की इतनी फ़ीस नहीं दे सकता, तो क्या वो डिस्टेंस लर्निंग से यहाँ पे एम बी ए कर सकता है या नहीं, तो वो भी देख लेते हैं। तो यहाँ पे Distant learning MBA course भी होता है। इसमें क्या होता है, ये कोर्स का जो ड्यूरेशन है टू ईयर से फाइव ईयर तक हो सकता है। तो जनरली स्टूडेंट को थ्री ईयर लग जाते हैं। रीज़न क्योंकि उनके डिफरेंट रेगुलर कोर्सेज भी चल रहे होते हैं, तो दो कोर्सेज को कई बार एक साथ करना थोड़ा डिफ़िकल्ट हो जाता है, एग्ज़ाम वगैरह कई बार मैच हो जाते हैं, तो मोस्टली ये थ्री ईयर तक चलता रहता है ये डिस्टेंट लर्निंग का कोर्स। और आपको बता दूं कि जो डिस्टेंट लर्निंग में यहाँ की फ़ीस है, अगर आप एमबीए करना चाहते हैं तो वो है twenty five thousand rupees per semester. इसके अलावा एग्ज़ाम फ़ीस होती है जो कि सिक्स हंड्रेड रुपीज़। यहाँ भी दो तरह के प्रोग्राम है डिस्टेंट लर्निंग के, एक है ऑनलाइन रेगुलर और सेकंड है कि आप के लिए वो रिकॉर्डेड वीडियो अपलोड कर देंगे, आपको बस वो रिकॉर्डेड वीडियो देखनी है। तो ये आप पे डिपेंड करता है आप कौन सी तरह का प्रोग्राम लेना चाहते हैं। और यहाँ पे Admission लेने के लिए एमबीए में कोई एज लिमिट नहीं है, बस आपके बीटेक या बी फार्मेसी या कोई भी बैचलर डिग्री में फिफ्टी परसेंट अबव मार्क्स होने चाहिए। तो आप कभी भी इनके पोर्टल पे जाके Admission कर सकते हो और कोई आपका इंटरव्यू नहीं है, कोई एग्ज़ामिनेशन नहीं है, आपका डायरेक्ट डिस्टेंट लर्निंग के लिए यहाँ पे एमबीए में Admission हो जाएगा।
तो यहाँ पे क्वेश्चन आता है कि क्या ये आपको प्लेसमेंट देते हैं डिस्टेंट लर्निंग में? ये आपको डिस्टेंट लर्निंग में प्लेसमेंट नहीं देते, ये सिर्फ रेगुलर स्टूडेंट को ही प्लेसमेंट के लिए इनवाइट करते हैं और उनको प्लेसमेंट में बैठने देते हैं। डिस्टेंट लर्निंग के स्टूडेंट के लिए ये करियर काउंसलिंग कर देते हैं, उनकी थोड़ी बहुत हेल्प कर देते हैं, सीवी कैसे प्रिपेयर करना है, लिंक्डइन में कैसे अपने आप को सीवी प्रिपेयर करना है, तो ये सब करते हैं करियर काउंसलिंग रिलेटेड, लेकिन आपको ये प्लेसमेंट नहीं देंगे। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने आपको बेसिक डिटेल दे दी है NMIMS में M.Pharm और M.Pharm MBA course की। और अगर आप रेगुलर नहीं कर सकते तो MBA course कैसे कर सकते हैं यहाँ पे, और MBA courses में कौन-कौन से सेक्टर आप पिक कर सकते हैं। सप्लाई चेन मैनेजमेंट, आजकल फार्मा में इसकी बहुत वैल्यू है सप्लाई चेन मैनेजमेंट की। साथ ही साथ आप business management, operation management, retail, marketing, financial, जो भी आपको अच्छा फेवरेट एरिया लगता हो उसमें आप ये कर सकते हैं। तो अब मैं आपको दिखा देता हूँ कि आपको कहाँ अप्लाई करना है यहाँ पे रेगुलर कोर्सेज़ के लिए। तो ये मैंने शीरपुर का साइट खोली हुई है, इसका लिंक मैं इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगा। यहाँ पे लिखा हुआ है M Pharm, M Pharm M B A। यहाँ पे अप्लाई नाउ पे क्लिक करते ही आप इनका रजिस्ट्रेशन प्रोसेस शुरू कर देंगे। और साथ ही साथ यहाँ पे Admission हैंडआउट दिया हुआ है, आप इसको एक बार रीड कर लीजिए। Admission हैंडआउट खोलेंगे तो आपको यहाँ पे पूरा का पूरा डिटेल यहाँ पे मिल जाएगी, एक तरह का प्रोस्पेक्टस मिल जाएगा यहाँ पे। और अगर आप Online Distant MBA करना चाहते हैं तो इस पेज का लिंक भी मैं इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगा। यहाँ पे जब आप डाउनलोड ब्राउचर पे क्लिक करेंगे तो ये होगा नहीं, तो आपको यहाँ पे अपना नाम, ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर, कौन सा प्रोग्राम करना चाहते हैं, MBA डिस्टेंट, कौन सी सिटी में हैं आप और सेंटर कौन सा है। तो जैसे ही आप क्लिक करेंगे ये आपको ले जाएंगे एक दूसरी पेज पे जिस पे लिखा होगा कि इनका कोई काउंसलर आपको फ़ोन करेगा या कांटेक्ट करेगा और वो आपको पूरा समझाएगा। तो दोस्तों ये थी मेरी आज की वीडियो NMIMS के ऊपर। अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। So thank you for watching this video.